नमस्कार दोस्तों, मैं सुधीर सिंह उत्कर्ष परिवार में आपका स्वागत करता हूँ। आज कहानी गांधी का भारत में विरोध क्यों, इसकी शुरुआत होती है 5 मार्च 1931 गांधी इरविन समझौता, जिसे दिल्ली समझौते के नाम से भी जाना जाता है। इस समझौते के बाद ही कहीं ना कहीं गांधी के विरोध का स्वर दिखने लगा, क्योंकि इस समझौते में जहाँ भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु को फांसी मिलने वाली थी, उनकी रिहाई के लिए कोई भी ऑप्शन नहीं रखा गया, यानी अगर हम बात करें इसकी चर्चा नहीं की गई। 5 मार्च 1931 गांधी इरविन समझौते के बाद 23 मार्च 1931, याद रखिएगा डेट 23 मार्च 1931, भारत के तीन वीर सपूतों भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु को फांसी मिली। भारत के इतिहास में यह पहला ऐसा अवसर था जब हमारे इन तीन क्रांतिकारियों को सायंकाल फांसी दी गई। 23 मार्च 1931 फांसी मिलने के बाद 26 मार्च 1931 एक विशेष अधिवेशन कांग्रेस बुलाती है। इस विशेष अधिवेशन की अध्यक्षता दी जाती है सरदार वल्लभ भाई पटेल को। यहाँ गांधी जी भाग लेने के लिए आते हैं, तो यहाँ जितने युवा उपस्थित थे उन्होंने एक नारा लगाया, गांधी मुर्दाबाद, गांधी गो बैक। शायद गांधी जी का इतने खुले तौर पर विरोध कभी नहीं हुआ जितना यहाँ देखने को मिल रहा था। उसके पीछे कहीं ना कहीं कारण था भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु को दी गई फांसी। यहीं पर गांधी जी ने कहा था, गांधी मर सकता है परंतु गांधीवाद नहीं। और इसी सेशन में पहली बार फंडामेंटल राइट जैसी चीजों को भी प्रेजेंट किया गया जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। इसी के साथ अगर हम बात करें, आप उत्कर्ष परिवार में जुड़ते हैं तो उत्कर्ष परिवार लेकर आया है ट्रिपल दिवाली धमाका। और इस ट्रिपल दिवाली धमाके के साथ बच्चों अगर हम बात करें, आपको हर कोर्स में अप टू 90% का डिस्काउंट मिल रहा है। क्योंकि ट्रिपल धमाका है तो इसमें और भी चीजें ऐड की गई हैं। एक्स्ट्रा वैलिडिटी इसकी 3 मंथ्स की है, ये भी अपने आप में एक अच्छी चीज है। फिर अगर हम बात करें रिकॉर्डेड कोर्स, रिकॉर्डेड कोर्स है जो फ्री लाइव फ्रॉम स्टूडियो है, वो भी आपको इसमें अवेलेबल मिल रहा है। तो फिर मुलाकात करते हैं, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, सत श्री अकाल।